अगर आप मेडिसिन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें चैनल को knowledge 4 INDIAN. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Folinext Gold Tablet के बारे में। अब इस टैबलेट के या फिर इस मेडिसिन के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, कैसे लेना है और क्या इसकी प्राइस है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज की इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो देखिए प्राइस से शुरुआत करते हैं तो ये जो है वन सिक्सटी एट रुपीज़ में जो है आपको टेन टैबलेट्स मिलती हैं। तो देखिए प्राइस समय के अनुसार बढ़ता रहता है, तो जो आज का प्राइस है वो इधर मैंने आपको बता दिया है। अब देखिए ये जो है Aristo Pharma वालों की है। अब इसको ख़रीदना कहाँ से है, तो देखिए इसको जो है आप कोई भी एलोपैथी मेडिकल स्टोर से ख़रीद सकते हो या फिर आप इसको ऑनलाइन भी सर्च करके देख सकते हो। ऑनलाइन भी ये आपको मिल जाएगी, तो गूगल पर इसको सर्च करके देख सकते हो। अब हम बात करें कंपोजिशन के बारे में, इस Folinext Gold Tablet में क्या-क्या है। तो देखिए इसमें है एल मिथाइल फोलेट कैल्शियम जो कि फाइव एम जी में रहेगा। इसके अलावा इसमें है पायरिडॉक्सिल फाइव फॉस्फेट जिसको आप विटामिन बी सिक्स भी बोल सकते हो, ये रहेगा थ्री एम जी में। इसके अलावा जो है इसमें मी कोबालामिन है जिसको आप विटामिन b12 भी बोल सकते हो, ये रहेगा फिफ्टीन हंड्रेड एम सी जी में। तो ये इसके इंग्रेडिएंट थे जिससे ये जो है मेडिसिन या टैबलेट बनाई गई है। अब हम बात करें इसके फ़ायदे के बारे में, तो देखिए अगर आपको जो है anaemia है या फिर हम बोले तो खून की कमी है, तो उस कंडीशन में ये काफ़ी फ़ायदेमंद मेडिसिन होती है और ये आरबीसी को भी इंक्रीज़ करती है। इसके अलावा अगर आपको साइटिका की प्रॉब्लम है, मतलब नसों में कमजोरी है, नसों में दर्द होता है, तो उस कंडीशन में भी ले सकते हो, आपकी नसों में ये ताकत भी देती है मेडिसिन। अब देखिए इसके अलावा ये जो है pregnancy में काफ़ी चलती है और pregnancy में काफ़ी लेडीज़ों को दिया जाता है डॉक्टर द्वारा या गायनेकोलॉजिस्ट द्वारा। तो pregnancy में इसके बहुत फ़ायदे हैं, माँ के लिए भी और बच्चे के लिए भी। अब जैसे कि NTD नाम की जो बीमारी होती है वो नहीं होती है बच्चे को, और ये होमोसिस्टीन लेवल को जो है कम करती है, क्योंकि होमोसिस्टीन का लेवल बढ़ जाए तो काफ़ी जो है ये बेकार होता है बच्चे के लिए। इसके अलावा ब्लड प्रेशर भी हाई हो जाता है pregnancy में। अब pregnancy में होता क्या है कि बीस हफ्ते के बाद लगभग ये देखा गया है कि बहुत सारी जो लेडीज़ होती हैं, प्रेग्नेंट लेडीज़, उनका बीपी हाई हो जाता है, तो उसको भी ये कंट्रोल करने के लिए मेडिसिन काफ़ी काम की होती है Folinext Gold Tablet. इसके अलावा pregnancy में देखा गया है कि नोजिया टाइप लगता है, उल्टी जैसा लगता है, तो उसमें फ़ायदेमंद होती है। इसके अलावा प्री मैच्योर बर्थ से भी ये बचाती है। इसके अलावा जो एम्ब्रॉय होता है, जो बच्चा होता है पेट में, उसके ब्रेन के डेवलपमेंट के लिए काफ़ी अच्छी मेडिसिन है ये। मतलब pregnancy में जो है ये काफ़ी इफेक्टिव मेडिसिन पाई गई है और काफ़ी लेडीज़ों को ये मेडिसिन दी जाती है।
और एक तरह से ये जो है इम्यूनिटी सिस्टम को भी बूस्ट करने का काम करती है। तो इधर जो जो इसके मेन मेन फ़ायदे थे उनके बारे में मैंने आपको बता दिया है। अब हम बात करते हैं डोज के बारे में। तो देखिए, एक टेबलेट एक दिन में आपको एक ही बार लेना है और इसको कुछ भी खाने के बाद लेना है, चाहे आप नाश्ता करो या खाना खाओ, उसके 15 से 20 मिनट बाद आप इसको ले सकते हो और सिंपल पानी के साथ इसको लेना होता है। अब देखिए, मेल फीमेल कोई भी इसको ले सकते हैं, इधर कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो बिल्कुल मेल हो या फीमेल हो कोई भी ले सकते हैं। अब इधर बच्चों को नहीं देना है और pregnancy में तो बिल्कुल इसको ले सकते हो, लेकिन डॉक्टर की सलाह से, क्योंकि pregnancy में एक बार डॉक्टर से सलाह कर लें, क्योंकि पहले से भी आपकी मेडिसिन चल रही होती है बहुत सारी, तो एक बार जो है डॉक्टर से सलाह कर लें तो बेहतर है। pregnancy में काफ़ी इफेक्टिव मेडिसिन है ये। अब साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो जैसे कि शरीर में रैशेस या शरीर में खुजली हो सकती है, पेट खराब हो सकता है, यही इसके कुछ साइड इफेक्ट हैं और साइड इफेक्ट वैसे भी हर किसी को नहीं होते हैं। अब इधर कोई दूसरी मेडिसिन आपकी पहले से चल रही है तो उसके साथ इसको ले सकते हैं या नहीं, तो देखिए बिल्कुल ले सकते हो, लेकिन अगर पहले से कोई आयरन की, फॉलिक एसिड की या कोई विटामिन b12 की मेडिसिन ले रहे हो तो उस कंडीशन में नहीं लेना है, क्योंकि ये जो है इसमें भी है, तो ओवरडोज हमको किसी भी मेडिसिन का नहीं करना चाहिए। बाकी अधिक जानकारी के लिए जो है हम डॉक्टर से सलाह करें। अब इसको कब तक लेना है तो डिपेंड करता है आपकी प्रॉब्लम पर, आपकी बीमारी पर। आप इसको 1 से 3 महीने तक लेकर देख सकते हैं बेस्ट रिजल्ट के लिए, और इसको लंबे समय तक भी लिया जाता है, जैसे कि pregnancy में। अब pregnancy में जो है 6 महीने 9 महीने ऐसा लिया जाता है, तो लंबे समय तक लेना है तो डॉक्टर से एक बार ज़रूर सलाह कर लें। अब फ़ायदा कब तक देखने को मिलेगा तो कम से कम आप इसको 1 महीना लीजिए, 1 महीने के बाद आपको ज़रूर इसका फ़ायदा या रिजल्ट देखने को मिलेगा। अब देखिए इधर मैं कुछ एडवाइस देना चाहूँगा। अगर अभी Folinext Gold Tablet लेते हो तो आपको अल्कोहल नहीं लेना है, स्मोकिंग नहीं करना है, और ये जो ज़्यादा जंक फूड हो गया, फास्ट फूड हो गया, और बहुत ज़्यादा मीठा, ऑयली, फ्राई, ये सब ना खाएं। ये सब आपके हेल्थ के लिए वैसे भी बेकार रहता है। आप हेल्दी डाइट लें, एक हेल्दी लाइफस्टाइल रखें और फल, फ्रूट्स, जूस ये आप पीजिए, काफ़ी अच्छा रहेगा। सलाद खाइए। इसके अलावा ये भी देखा गया है कि जो खून की कमी जो होती है, या हम बोल दें आयरन या विटामिन b12 की कमी, तो ज़्यादातर जो है वेजिटेरियन जो है उनको ज़्यादा होती है अगर हम कंपेयर करें नॉन वेजिटेरियन से तो। तो वेजिटेरियन जो हैं तो वो थोड़ा सा डाइट का ख्याल रखें, एक हेल्दी खाना खाएं, और कोई प्रॉब्लम है तो फिर आप ये Folinext Gold Tablet भी ले सकते हो। अब इधर जो है अगर आप हल्की फुल्की एक्सरसाइज कर सकते हैं तो एक्सरसाइज भी करें या वॉकिंग करें, ये अच्छा होता है मेरी हेल्थ के लिए। तो इधर मेरा वीडियो खत्म होता है, और अगर आपको इस टाइप से और वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए और देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 indian.